नमश्कार यूपी मिस्रा का इंसाइट जारखंड के ओर से जोहर इंगे यूपी मिस्रा इंसाइट जारखंड पस्टा कौन आज मैं मंगल का करक रासी में रहते हुए ब्रिशव रासी वालों का एच चालिस दिन that is up to 8.08.2090 तक का क्या रिजल्ट होगा ये बता रहा हूँ जो गोचर में सारे ग्रह हैं उनका जो रिजल्ट होना है सो होना ही है I am specifically I have picked up Mars for you सिर्फ मंगल का basis रिजल्ट में बता रहा हूँ और गोचर के अन्य रिजल्ट उसमें आपको जोड लेने होगे ब्रिशब रास्यवालों के लिए मंगल तीसरे है तो तीसरे का मंगल सुभ होता है लेकिन जदी तीसरे से बारहवे घर में तीसरे से बारहवे घर में जदी कोई ग्रह हो तो बेध लग जाता है मतलब तीसरे से बारहवे घर में कोई ग्रह नहीं है एक, दो, तीन, चार, पांच, चैस, साथ, आठ, नौ, दस, बिगारा, बारा तो इसका मतलब है कि मंगल का जो शुभ रिजल्ट मिलना है वो मंगल शुभ रिजल्ट दे रहे हैं सुभ रिजल्ट दे रहे हैं लेकिन मंगल का जो नीच का रिजल्ट है मंगल नीच है ये रिजल्ट भी मिलेगा और मंगल का क्लासिफिकेशन आपको नक्षत्र सिधानत के हिसाब से करना पड़ेगा कि मंगल आपके लिए विपततारा में है प्रत्यारीतारा में है या बधतारा में है या जन्मतारा में है इस चार ताराओं में जदी मंगल आपके नक्षत्र के हिसाब से हैं तब भे ये मंगल अशुब हो गए ये तीन बेसिक चीज़ है पहले इसको कर लिजे क्लासिफ़ाइग से इंगल आपके शीज़ में जब आपके जब आपके नहीं है उसका भी रिज़्ट मिलेगा चौथा बेध का जो है वो ही शुब रिजल्ट मिल रहा है अब बचा मंगल के अपनी दिरिष्टी का हिज़ाब मंगल पुनरबशु में रहे या पुश्य में रहे या आसलेशा में रहे करकरासी में ही रहेंगे इसलिए जो रिजल्ट में बोल रहा हूँ वो आपको आठ अगस्ट तक आठ आठ दो हजार उन्हेस तक वैलिट रहेगा अब जितना भी जो रासी फल या गोचर का फल कभी मैं बताऊं या कोई भी आप कहीं दूसरे जिगर देख रहे हो तो इसको अपने दिमाग में पहले बैठा लिजे कि मंगल ये दे रहे हैं निगेटिव या पॉचिटिव दुर्भाग ये ये है कि मंगल नीच के हैं बट इस ओनली प्राब्लम नीच का मतलब जब मंगल चार नंबर में रहते हैं तो नीच के रहते हैं मंगल जब दस नंबर में रहते हैं तो उच्छ के होते हैं उच्छ का मतलब he can give 100% positive result नीच का मतलब he can give 100% negative results अब मंगल चुकी थर्ड हाउस में सुभ है तो थर्ड हाउस के लिए ये मंगल चार नमबर में होने के बाद यहाँ पर माइनस जरू लिखे बोलिये मत तो थर्ड हाउस में होने के कारण मंगल तो शुब है मंगल तीन-चे एगारमें सभी पापग्रह शुब होते हैं मंगल तीन-च़ो एगारमें शुब होते हैं इसलों मंगल शुब है तो मंगल शुब है का मतलब क्या हुआ मंगल हमेशह वन और एट के मालीं मालिक होते हैं 1 By Eight This is a Mars One आप की कु डेमें 12th Lord है और आठ आपके कुंडली में वाइप का या हास्पेंड का घर है तो ब्रिशब लगन के कुंडली में मंगल बेसिकली दो चीज जरूर इंडिकेट कराते हैं इसे गाड़ी के चक्के पर ही 24 कंटा बैठे रहे हो इधर जाना उधर जाना उधर जाना उधर जाना उधर जाना उधर जाना यह मेरा एक्सपेरियस्ट भी चीज है तो मंगल शुब हुए तो इसको शुब क्या और इसको सुब क्या 12th हौस को सुब क्या और 7th हौस को सुब क्या तो शुब जर्णी जो आपकी जर्णी होगी खास करके पूरब दिसा में नदी के किनारे यह 12th हौस इस रीवर बेड़ और इट इस ऐसी पूरब में समंदर तो कलकड़ा के पास ही है तो ब्रशव रासे वालों को पूरब दिसा से लाब चाहे छोटी जर्णी हो चाहे बड़ी जर्णी हो ब्रशव रासे वालों को निगेटिव मून के कारण आपके दामपत्य सुक में ब्रधी मन खटा होने के बाद भी मैं ये क्यों बोला हूँ मन खटा मार्स जो है ये क्रूर ग्रह है कड़े ग्रह है अगनी के ग्रह है एके 47 है परमानू बम है एटम बम है जो समझ लिए जंगल में आग लगे, सहर में आग लगे, घर में आग लगे, समंदर के पानी में आग लगे, नदी में आग लगे, जंगल में आग लगे, इस सारी चीज़ें मंगल कराते हैं, it is a destructive fire, लिकिन ये destructive fire भी शुब हो गए, इसको मैं थोड़ा और explain कर देता हूँ, माल या कोई प्रेमी जोड़ा, या husband of wife, तलाक का अरजी देकर के कोट में आगे चल रहा है, तमासा हो रहा है, ये मंगल और उनका ब्रिशवरासी है, ये मंगल अगले 40 दिन के भीतर, 2008-2009 के बीच में हो सकता है कि पासा पलट दे और ये लोग वापिस अपने जीवन में प्रवेश कर जाएं, भ्रम मिट जाएं और वापिस अपने प्रेम के जीवन में, अपने घर के जीवन में, गरस्ती के जीवन में लोट सकें, और वो करने वाले मंगल हैं, अब मंगल क् चीज़ है जो इतना बड़ा काम करेंगे तो मंगल जब चार नमबर में रहते हैं तो भगवती काली को इंडिकेट करते हैं जो लोग डायरी में नोट कर रहे होंगे ना कहीं नोट कर लिए चार नमबर में जब मंगल रहते हैं तो भगवती काली को रिप्रिजेंट करने लगते हैं तो ऐसे लोग जदी भगवती काली की पूजा करेंगे तो उनको विसेई सलाव होगा जिनके दामपत्ते जीवन में दुख की उत्पत्ती हो चुकी है जिनके दामपत्ते जीवन में दुख है ही नहीं वो भी जदी काली जी की पूजा करेंगे तो आपको बिसेई सुपलब्धी होगी दामपत्ते जीवन का चरम आनन्द मिलेगा आपनों को तीसरी बात ये मंगल को रियल इस्टेट बोलते हैं भूमी बोलते हैं मकान बोलते हैं माइस बोलते हैं मिनरल्स बोलते हैं जमीन के उपर जो चीज़ हो जमीन के उपर जो पहाड होता है उसको मंगल रिप्रेजेंट करता है और जमीन के नीचे जो पहाड होता है उसको सनी रिप्रेजेंट करते है जैसे कोईले का खान हो जमीन के नीचे इट इस रिप्रेजेंटेड वाई सैटर और भी बहुत सारी बाते हैं है तो यह मार्श आरन ओर को भी रिपर ज anterior analys को भी रिपर जेन करेंगे मेंगनीज को भी रिपर इच्छा है उसका काम डंक मार रहा है कहानी है डूब रहा था तो एक सादू उसको उठाने के लिए बचाने के लिए हाथति तलहती नीचे देह करके उसको सोचिको उठा के बाहर कर दूब रहा है उसने रिश्य को डंक मार दिया, फिर नीचे गिर गया रिश्य ने फिर भी को सिजिए कि चलो इसको बचाकर थोड़ा दूरा आगे फैक दें दूसरे बार भी जब तलहती में आया तो उसने उसमें भी डंक मारा तो एक विर्टी ने कहा कि भगवन ये क्या कर रहे हैं आप उसका तो काम डंक मारना ही है आप कितना भी कुछ करेंगे थोड़ी छोड़ेगा आपको उसको क्या मालूम कि आप उसका कल्यान कर रहे हैं तो रिशी ने कहा कि बेटे उसका काम डंक मारना है मेरा काम इसको बचाना है इसकी भलाई करना है अब ये हमको डंक मारेगा क्या मारेगा ये देखू तब तो मैं इसकी मदद ही नहीं कर सकता हूँ तो प्रवर्ति होती है रिशी का प्रवर्ति था उसके कल्यान का डाकू का ब्रिश्चिक का बिच्छा का अपना प्रवर्ति है डंक मारने का तो ये मंगल जब नीच है तो ये तो डंक मारेंगे आग जलाएंगे, मृत्यू के पास बुलाएंगे चोट लगाएंगे, एक्सिडेंट कराएंगे चाती में प्राबलम डालेंगे चाती में पानी भी फिपड़े में आ जाये तो आजचर्च की बात नहीं है खुन की कमी कराएंगे बोल मेरो में प्राबलम आएगा तो ये सब चीज अपनी जो निगेटी प्रिविर्टी है नोट कर लिए, सभी में बार बार तो एके बात नहीं बोलोगा तो मंगल जब तक चार में हैं तब तक ये प्रिविर्टी रहेगी लेकिन on the top of everything So, अब ये मंगल, चार नंबर में हैं, यहाँ पर आपके छोटे भाई भी है आपके पर्सनेल्टी भी है, आपके दोस्त भी है तो चार नंबर का मंगल, आपके छोटे भाई को कष्ट देगा कोई रोग हो जाए उनको आपके दोस्तों से जगड़ा करवाएगा आपकी पर्सनेल्टी को भी लेट डाउन करवाएगा लेकिन ब्रशव रासी के लिए ये मंगल शुब है तो ये थोड़ा कम करेंगे लेकिन डंक मारने की कला जो है मंगल फोड़ेंगे नहीं तो भाई पर ध्यान दीजे ही इस हाविंग सम प्रॉब्लम दोस्त आप से जगड़ा करेंगे चोटे भाई जमीन जायदाद को लेकर के जगड़ा करेंगे और आपकी पर्सनेल्टी इसे ही लेट डाउन होती रहेंगे अब इस मंगल का इनकी जो चोथी दृष्टी है एक दो तीन चार यह यहां पड़ेगा इसमें तीन चीज रहते हैं मौलूम है आपको सत्रू रोग और करजा यह तीन चीज रहते हैं अब मंगल की दृष्टी कुटिल दृष्टी कडी दृष्टी हारफुल दृष्टी यह साथ नंबर के ट्रेंगल में पड़ेगा यहां प्रवेस करेगा तो आपके सत्रू गो स्वधो शांत हो जाएगे मर जाएगे भाग जाएगे हार जाएंगे आपको जुसी कोई रोग है तो वह ठीक होना शुरू हो जाएगा मतलब इस बीच में किसी डॉक्टर को दिखाते हैं तो वो जो डाइगोनोसिस कर रहे हैं इत्तिफाक से वो डॉक्टर कमजोर भी है तो वो सही निर्णे लेंगे और दवाईयां भी आपको काम करेगी उसी तरह से आपके जो करजे हैं आपने जो करजे पहले से ले रखे हैं उसका भी निवुटारा हो जाएगा लेकिन भगवती काली की क्रपा चाहिए उसको छोड़ करके चाहिएगा कि मैं भगवान में विस्वास नहीं रखता हूँ तो ठीक है रिजल्ट फिर भी मिलेगा नास्तिक हो तब भी मिलेगा लेकिन आनंदा एक नहीं मिलेगा तो मंगल की ये जो चौथी दिरिष्टी है ये करूर होते हुए भी आपके लिए शुब हो गया और इसकी भेले डिटी रहेगी आठ आठ दोहजार उनेश तक ये मंगल की साथमी दिरिष्टी यहां पड़ेगी ये मंगल की साथमी दिरिष्टी वो यहां पड़ेगी इस घर में ये घर आपके भागी का घर है कठिनाई सेही सही ये दस नंबर मंगल की उच्चे का घर है दस नंबर में जो मंगल रहते हैं तो सौ पैसा पॉजिस्टीव होते हैं तो इनकी दिरिष्टी भी तो पड़ रही है पॉजिस्टीव यहां पर तो ब्रिषब रासी वालों के लिए एक अपॉर्चुनिटी आकर के खड़ा हो चुका है 26 जून से आपके भागी का उत्थान हो आपका प्रमोसन हो आपका तवादला भी हो तो आपके मर्जी के अनुसार हो आपको चाती पॉर्ण बनाये जाए आपके जस्की बृद्धी हो यह इतनी चीज़ें हैं और इसी घर में आपके पापा भी हैं नाइन्थ हाउस पापा के भी होता है तो आपके पापा के लिए भी मंगल की चोथी दृष्टी अपने अस्थान से सप्तम भाव में that is मकर रासी में शुभ होगी पापा का कल्यान होगा चाहे सरीर से हो चाहे धर्म से हो चाहे धन से हो चाहे समाजी कुरत्वा से हो किसी भी प्रकार से होगा लेकिन होगा और मंगल का यह यहां से एक दो तीन चार पंचम भाव में भी मंगल की दृष्टी पड़ेगी कितना पचास पर्शन पड़ेगी मंगल जहां रहते हैं वह से पाँचमें भाव में उनकी पचास पर्शन की दृष्टी भी पड़ती है तो यह तो आपके पत्नी का घर है आठ नंबर लगन के हिसाब से लेकिन इंसीडेंटली यह आठ नंबर आपके मंगल का भी घर है तो मंगल का घर है और आपके पत्नी का भी इंडिकेटर है तो कुछ ऐसी बात घटेगी आपके पत्नी के लिए कि उनकी मरजादा बढ़ेगी जदी नौकरी करते हैं तो प्रमोशन हो सकता है इंक्रिमेंट मिल सकता है उनका स्टैटस बढ़ेगा और उत्तर जिसा जिदी तबादला होता हो उनका तब भी खुसी मनाईए ये शुब होगा अब मंगल यहां से अस्टम भाव में भी यहां पर 75% इनकी द्रिष्टी पढ़ती है मंगल की 75% द्रिष्टी आपकी जॉब के घर में पढ़ेगी यहां पर 11 नंबर है इस 11 नंबर को वेस्ट बोलता है पस्चिम दिशा अब पस्चिम दिशा वह भी सनी का घर है तो जो लोग कल कार खाने में काम करते हैं उनके लिए यह अच्छा रिजल देंगे मंगल यह अच्छा रिजल देंगे 75 पैसा मंगल की द्रिष्टी पढ़ रही है और 11 नंबर को लोहा बोलते हैं मंगल को जमीन बोलते हैं तो लोहे का माईस तो जो लोग माईस मिनरल्स ऐसे जगह में काम कर रहे हैं या फैक्टरी में काम क्र रहे हैं से टाटा की कंपनी है ये लुहाई की कंपनी मानी जाती है डिलस्वित स्टील तो ब्रिशब रासी वालों के लिए पस्चिम दिसा से भी कुछ मिलना है उधर से भी कुछ आने की बात दिख रही है जिद्धपी प्रारत्मिक दृष्टी कौन से आपको ये शुभ नहीं लगे लगेगा क्यों सुभ नहीं लगेगा इसलिए कि मंगल नीच के ही है तो आपको लगेगा कि चलो ये बेकार सा कुछ मिल गया हमको ये बात नहीं है ज्यान रखिएगा जो मैं बोल रहा हूँ सही है ज्यान रखिएगा ये बेकार सा नहीं है बिलकुल ठीक ठाक है और साथ आ से मंगल की अपनी अच्छी द्रिष्टी पड़ेगी और 50% वाली भी द्रिष्टी पड़ेगी कोई भी ग्रह कहीं भी रहे तो अपने से त्रिकोण के बिंदू पर उसकी पूरी द्रिष्टी पड़े जाती है बहुत शुब होता है तो यह घर भी आपका इंपॉर्टेंट हो गया तो ब्रिषव रासी वालों के लिए पैसे की तरक्की होगी आपका पे बढ़ेगा आपका इंक्रिमेंट बढ़ेगा कुछ एरियर्स मिलेंगे कहीं से कुछ पैसे जो बकाएं हो आ जाएंगे तो यह इस्थिति मंगल चालिस दिनों तक ब्रिषव रासी वालों को दे रहे हैं और चुकि मंगल एक दो तीन में हैं तो इसका बेध भी यहां भी कोई किसी तरह से नहीं लगने जा रहा है बेध नहीं लगने जा रहा है तो इसी में कुछ इस्थितियां ऐसी होंगी आठ नमर में गुरु है गुरु बक्री है नौ नमर में सनी है केतु है यह भी बक्री है अभी 24 दिग्रे में या 24 दिग्रे में होंगे मैं ने ध्यार नहीं दिया है तो आपके इस ब्रश वरासी से ये सनी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अस्थम्भाव में आ गए सनी आपके मृत्यू के घर में आ गए तो पहला काम यह किया कि इन्हों ने आपके आयू को बढ़ा दिया आयू की ब्रद्धी हो गई लेकिन के तो कहते हैं मैं तो काटूंगा तो छोटे मोटे एक्सिडेंट संभव है और आपके चंद्रमा से चुकी ये अस्थम्भाव में आए है तो उसका रिजल्ट होता है ट्रबल्स डिफिकल्टीज और दुख की ब्रद्धे दुख की ब्रद्धे लेकिन ये चंद्रमा से शिक्स एट है और मंगल जिनकी कहानी मैं बोल रहा हूं उनसे एक दो तीन चार पाच छे इनसे भी शिक्स एट के रिलेशन में हैं तो मंगल और सनी जो भी शिक्स एट रिलेशन में रहते हैं तो शास्त रिया बरा मिहर का कहना है कि जुद्ध की इस्थिति बनती है शिमांत में जुद्ध संभव है रूस अमेरिका चाइना इन सब देसों में भी जुद्ध की इस्थिति बनती है मुस्लिम रास्टों में द्वेस उत्पन्न होता है ये अपना मुंडेन का रिजट की बात में बोल रहा हूँ मंगल और सनी जब 6-8 में हो तब नोट करनी के लिए नोट कर लीजेगा आगे आप के भई शफल बोलिएगा तो आपको काम आएगा और ये सनी की अपनी द्रिष्टी एक, दो, तीन तो यहाँ पर मंगल की 75 पैसा द्रिष्टी पहले से थी और सनी की 100 पैसा की द्रिष्टी यहाँ फिर से आ गई तो 175 परसेंट आपका 11th हाउस, 11th नमबर का जो घर है देट इस 10th हाउस उसमें बृद्धी हो गई तो सत्परतिशत मान करके चलिए कि आपका प्रमोशन हो सकता है एच चालिस दिनों के अंदर में 88-2019 के बीच में संभावना है कि 99.9% आपके लिए प्रमोशन की बात हो या ट्रांसफर की बात हो तो अच्छी बात हो हर चीज जो आपके जॉब से रिलेटिड होगा वो आपके हक में जाएगा इस बात को आप मालेजिए और ये केतू गुरू कैसा रिजट करते हैं दृष्टी में एक तो तीन चार पाँच पंचम भाव में इसकी दृष्टी पढ़ती है जैसे गुरू की पाच्पे भाव में दृष्टी पढ़ती है तो ये केतू एक नंबर को भी हिट करेगा डैमेज करेगा केतू का मतलब होता है एक्स्टर्णल इंजूरी तो ब्रिशवरासी वाले लोग इतना सापधान रहें कि आप जब भी गाड़ी चलाएं तो किसी भी कीमत पर हेलमेट आपके सर से नीचे ना उतरे और इट शुड भी फिक्स्ट टाइटली ऐसे नहीं कि पुलिस को धोका देने के लिए जस्ट एक तो डाल दिया आराम से कारण कि एक केतु बोलते हैं कि मैं इनको चोट भी लगा सकता हूँ और खर्चे भी बढ़ा सकता हूँ इनको परिशान भी कर सकता हूँ पूर अब दिसा में जब आप पूर अब दिसा की ओर जाते रहो गया और वहां पर कहीं पानी हो मंगल की जो सात्मी केतु की जो सात्मी दिरिष्टी है वो यहां भी है केतु की सात्मी दिरिष्टी यहां पर भी है तो केतु के सात्मी दिरिष्टी तीन नमबर पर पड़ रही है तीन नमबर को थायराइड बोलते है गला बोलते हैं स्वास की नली बोलते हैं बोलने की नली बोलते हैं भूकल कार्ड को बोलते है तो केतु बोलते हैं कि चलिए मैं तो यहां बहुत दिनों से बैठा हूँ जिनको कुछ रोग नहीं हुआ कोई बात नहीं है भगवान करे अच्छा हुआ आपका लेकिन फिर भी म अभी भी बाकी है अगले साल के सेप्टमबर तक केतु यहीं पर रहेंगे सनी बदल जाए लेकिन केतु तो भी रहेंगे यहां पर और यहां से नौम घर में साथ आठ नौ यहां भी मैं डेमेज कर सकता हूँ पांच नंबर है आपके हर्ट की बात है आपके चाती की बात है आपके मम्मी की बात है तो उनको भी कस्ट हो सकता है तो मंगल का ब्रिशव रासी में रहते रहते क्या-क्या नुक्सान हो सकता है ये बात हमने आपको बताई और आप इसको समझ लें ठीक से और इसका तरीका जो हमने बताया उसको भी समझ लें कारण की सिर्फ 100% जो द्रिश्टी है उसी को देख करके आगे ना बढ़ें रिश्यो ने जब इस द्रिश्टी का योग किया तो महत्वतो था इसका जैसे मैंने कहा कि मालिया 50% 50% पंचम या नवम द्रिश्टी से मंगल सनी देखते हों किसी घर को एक ही घर को देखते हैं और दोनों देखते हैं तो 50% मंगल का 50% सनी का तो हो न गया 100% उसी तरह से किसी लड़की के मंगला मंगली के दोस्ट के लिए आपको भी ये देखना पड़ेगा देखे एक चीज भरांती पहली होई है कि मंगल दोस्ट सिर्फ मंगल के कारण ही होता है नहीं पापक ग्रह के कारण होता है पापक ग्रह सनी भी हैं मंगल भी हैं राहू भी हैं केतू भी हैं और सूरज भी हैं क्रूयल प्लैनेट हैं तो ये पाँच ग्रहों के रहने से भी मंगल के समान दोस उत्वपन होता है तो वो न्यूटलाइज करना पड़ता है रियल वे में चेक करना पड़ता है कुली मिलाना कुली देखने से ज़्यादा कठिन है फिर से रिपीट वोल रहो कुली मिलाना कुली देखने से ज़्यादा कठिन है करन की आपको बहुत सारे डॉंट्स का ध्यान रखना पड़ेगा कि अच्छा ये नहीं होना चाहिए ये नहीं होना चाहिए नहीं तो बच्चे या बच्ची की जिन्गी कस्ट में हो जाएगी और जब एक वार आप बागदत्ता कर दिये किसी लड़की को या लड़के को तो प्लीज पंडित जी के पास मचाएए तब छोड़ दिये तब इश्वर पर और दैब पर और प्रारफ पर भरोशा किजए इश्वर पर भरोशा किजए तो मंगल अगनी तत्व है और ये ज़्यादा तर इनका काम होता है जलाना तो अभी भी देख रहें कितनी आग चार और फैल रही है छोटी छोटी बात होती है और विशा लगनी हो जाती है तो जो लोग चतुर है अपने घर की पहले रक्षा किजए घर के अंदर में जो आपका गैस है जिस पर खाना बनता है उस पर विसेज ध्यान दीजे हीटर रखें उस पर ध्यान दीजे इंड़क्शन चुला रखें उस पर ध्यान दीजे स्वीच बोर्ट्स वगरे ठीक साकते हों दूसरा और सबसे एहम बात मंगल का मतलब होता है अगनी का मतलब होता है आपके सरीर के अंदर का क्रोध क्रोध ज्वाला है क्रोध अगनी है क्रोध विक्रिती है क्रोध का अस्थान चठागर है यह हार्म करता है कोई भी चीज की प्राप्ति ना हो तो क्रोध उत्पन्न हो जाता है कोई भी चीज आप चाहते हो वो आप से दूर हो जाता है तो आपको क्रोध उत्पन्न हो जाता है क्रोध से संमोहन होता है क्रोधात भवति संमोहा पर अकल खतम हो जाती है और संबोहन से बुद्धी भरष्ट हो जाता है और बुद्धी भरष्ट हो गई तो पाप होता है एक सिस्टम है, क्रोनिकल ओजर में है यह एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक और क्रोध हुत्पन्न का दूसरा कारण है अभिमान स्वाभिमान से एक बिंदू ऊपर उठा तो वो अभिमान बदल गया अभिमान को थोड़ा भी ठोकर लगी जैसे सीसे में ठोकर लगती है तो चटक जाता है वहां से फिर अगनी प्रजोलत होती है जहां पर से चटक था है वहीं से अगनी प्रजोलत हो जाती है तो क्रोध बहुत बुरी चीज है इससे भी बच्चे और जिन लोगों का खून खराब है लीवर खराब है या और भी कोई कठिन रोग है देखिए जनरली जो विक्रित रोग है मंगल प्लस नी प्लस राहो ये कम्बिनेशन कठिन रोगों को उत्पन करता है मालिया ये कम्बिनेशन सेकेंड हास में बना है आपका मंगल जरूरी है रहना सिकंड हाउस में बना है तो रोग के उत्पत्ती का मुख्य आधार आपका खाने है भोजन है, खाना है अब यही चीज जदि आपका फोर्थ हाउस में बना है तो फोर्थ हाउस जलतत्यों को बोलते है अगनी यह जो थोड़ा सा जाल लीजे इसको अगनी बोलते है इसको प्रिच्वी बोलते है इसको वायू बोलते है इसको जल बोलते है फिर रिपीट होगा यह त्रिकोन है पंचमभाव को फिर अगनी बोलते है छटे घर को प्रिच्वी बोलते है प्रिच्वी तत्व यह वायू तत्व है वायू तत्व है और अस्टमभाव को जल तत्व बोलते है इसलिए इसको समुदर से नदी से बात करते है फिर यह त्रिकोन आया तो फिर यह अगनी तत्व है यह प्रिच्वी तत्व है यह वायू तत्व है और यह जल तत्व है इसलिए इसको भी जल बोलते है यह समुदर है यह समुदर है यह इंडिया से सटा हुआ समुदर है वो इंडिया से बाहर वेस्टर्ण जोन का समुदर है तो जदी यह मंगल, सनी और राहो जल तत्व में है जलतत्यो वाले रासी में है जलतत्यो भाव में है अब यहाँ पर यह जलतत्यो भाव है चार, आठ, बारह लिखा हुआ है तो जलतत्यो की रासियां भी है यह तो जो रोग, कठिन रोग उपजा है वो पीने के जरीए उपजा है लिक्विट के जरीए उपजा है ये जदी यही चीज तीसरे घर में है थर्ड हाउस में है तो ये वायू तत्व है तो कहीं कचड़े जला रहे होंगे या आपके महले के इर्दगिद कूड़े का अमबार है वहाँ पर जलाई जा रही होंगी और उसके धुआ आपके फ्लैट में आ रहा हो या आप उसका आपके पास बिकल्प नहीं है आपके फेपड़ों में जा रहा है तो स्वास के जरिये वायू के जरिये ये रोग आपके सरीर में प्रवेस किया है और पृत्वी तत्व जो है ये मिक्स में होता है मतलब आपके अंदर में भी रोग का जर्मस पहले से मौजूद था और स्थितियां ऐसी बनी जिसमें अगनी तत्व भी है वायू तत्व भी है और ये एक्स्टर्नल इंजूरी के एक्स्टर्नल प्रॉब्लम के कारण ये रोग हुआ पृत्वी तत्व है उन्हें जिसको हम लोग बोलते हैं जिस पर पैर रखते हैं धर्ती है ये तो धर्ती के कारण हुआ अब इसको थोड़ा सा एक्स्प्रेइन करते हूं तो लोग बोलेंगे बास्तू दोस है उसके कारण है ऐसा भी होता है कहीं कहीं पर लोग ट्वल्थ हाउस में कुछ सूरज राहू रह गया और वो कोई एक ग्रह सूरज राहू मगा में हैं तो बोलते हैं पितर दोस है तो इस सब चीजें भी है थोड़ा कंसीडर करने की है तो मंगल बहुत खतरनाक है अब ये कठिन रोग में कुछ भी हो सकता है आपके छाती में रोग हो सकता है कैंसर हो सकता है टुबर क्लासिस हो सकते हैं न छूटने वाले बहुत सारी ब्याधियां हो सकती है कारण की मंगल खोन को रिप्रजेंट करता है सनी नर्व्स को इंडिकेट करते हैं राहु विश को इंडिकेट करते हैं यह तीनों चीज जहां मिल गए उसको तो बिल्कुल डेमिज कर देता है दुरवाग्य से एक गरह कोई और इसमें जुट गया सूरज भी जुट गया तो रोग बड़ा अशाध्य हो जाता है फिर आपको यह देखना पड़ेगा कि जिस भाव में जिस भाव में यह रोग है जिस भाव के कारण यह रोग आया है तो इससे देखन भाव में 10th आॉस में क्या है यह 10th ौस में डॉक्टर है एक अलग बिसे हैं फिर कभी डिटेल हुआ तो बताऊंगा करण कि इसकी भी जानकारी बहुत जरूरी है हम लोग को कोई रोग होता है तो हम लोग भटकते रहते हैं कि ये डॉक्टर अच्छे हैं वो डॉक्टर अच्छे हैं दिली के डॉक्टर अच्छे हैं वेलोर के डॉक के कारण भी रोग उत्पन हो जाता है वो भी प्रत्वितत के कारण होता है तो आज यहीं तक इती सुभम तेहंदो निनाग के चौहार